दोस्तों, आप सबका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपका मित्र अनुराग और मुझे अपने माइक, इस लैपटॉप और इस कैमरे की कसम है कि इस वीडियो में जो भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो एकदम ऑथेंटिक और सही आपके फ़ायदे की होगी। तो आज का वीडियो किस चीज़ के बारे में, आज हम काफ़ी दिन के बाद एक meal plan की बात कर रहे हैं और ये एक vegetarian muscle building meal plan है। तो आज का जो हमारा meal plan है, इसके macros क्या हैं? ये भाई साहब हमारे 3200 calories का है, 334 ग्राम कार्ब्स हैं, 131 ग्राम Protein है अगर एक स्कूप वे Protein आप लेते हैं तब, और 134 ग्राम इसमें फैट है। इसमें बहुत सारे हेल्दी Fats हैं, don't worry about the fat part. एक चीज़ मैं देखता हूँ जो लोग मुझे काफ़ी बोलते हैं वो ये है कि भैया मुझे एक महीने में 4 से 5 किलो गेन करना है। They don't know what it takes to gain that. तो छोटा सा एक्सप्लेनेशन आपको देता हूँ। 7700 एक्स्ट्रा calories का एक किलो होता है और let's say आपको एक महीने में 4 किलो गेन करना, तो आपको महीने में 30,800 calories एक्स्ट्रा खानी पड़ेगी। मतलब हर दिन 1000 से ज़्यादा एक्स्ट्रा calories आपको खानी पड़ेंगी। Not saying कि ये हो नहीं सकता, बिल्कुल होता है, मैंने बहुत सारे केसेस में देखा है होता है, लेकिन मेहनत बहुत लगती है, डेडिकेशन बहुत लगती है। लेकिन हैविंग सेड that, महीने में अगर आप 2 किलो भी गेन करते हो that's a very very good progress. तो इतना आपके दिमाग में रहना चाहिए। Moving on with the video, मैं आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा अपने एक्सपीरियंस के साथ कि जैसे इस meal plan में आपको क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है। क्योंकि ए सबसे पहले जब हम meal plan की बात करते हैं तो मैं देखता हूँ कि हमें एक ही meal plan चाहिए होता है पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जाने के लिए, लेकिन रियलिटी ऐसी बिल्कुल नहीं होती। हमें अपना meal plan tweak करना होता है। लाइक हर 15 दिन में, हर 10 दिन में कुछ चीजें सूट करती हैं, कुछ चीजें सूट नहीं करती, कुछ इंडाइजेशन देती हैं, कुछ भी होती हैं। तो इसलिए कभी भी ऐसा नहीं होता। जो meal plan मैं भी आपको प्रस्तुत कर रहा हूँ, ये हमारे क्लाइंट हैं जिनसे जब हम 5 महीने तक काम कर चुके थे तब हम 3200 calories पे पहुंचे थे। ऐसा नहीं फर्स्ट डे 3200 calories पे। तो ये सब चीजें आपको दिमाग में रखनी है कि एकदम आप ऐसा फॉलो नहीं कर सकते, फॉलो करोगे तो हो सकता है थोड़ा इंडाइजेशन का इशू। अब शुरू करते हैं कि meal plan हमारा है क्या। तो सबसे पहले जब भी मैं क्या करता हूँ, अपने सारे क्लाइंट्स को हम सुबह सुबह नींबू पानी पीने को बोलते हैं। बहुत सारे लोगों को इस पे एक डाउट होता है, क्योंकि प्राकृतिक में लोगों को देख रहा हूँ डाउट, काफी लोगों ने पूछा कि आप नींबू पानी सुबह क्यों दे रहे हो, मुझे तो मसल गेन करना है, नींबू पानी सुबह वेट लूज होता है। Not true. नींबू पानी सुबह सुबह जब पियोगे तब आपका लिवर अच्छे से डिटॉक्सीफाई होता है। जब आप फैट लॉस करने की कोशिश करते हो तो सारा फैट जो बर्न होता है लिवर पे आके ही होता है, लिवर का काम बढ़ जाता है। हमारा काम होता है लिवर को सपोर्ट करना। तो जो नींबू पानी होता है सुबह सुबह वो लिवर को सपोर्ट करता है। प्लस मैं रिकमेंड करता हूँ थोड़ा सा जिंजर का जूस, क्योंकि सर्दियां भी आ रही हैं तो जिंजर आराम से पचेगा। जिन लोगों को एपेटाइट की दिक्कत होती है, जिंजर का जूस हेल्प करता है उस एपेटाइट को बढ़ाने में। लेकिन क्या सबको सूट करता है? एब्सोल्युटली नो। सुबह सुबह कई बार काफी लोगों को नींबू पानी भी सूट नहीं करता, तो आपको ये देखना कि आपको सूट क्या करता है, नहीं सूट करता कोई दिक्कत नहीं। आप सुबह सुबह घी पीजिए, काफी लोगों को घी पीना भी सुबह सुबह सूट करता है। तो इसलिए आपको देखना कि सूट क्या करता है आप पे, बॉडी आपको फीडबैक देती है भाई साहब ये खाइए ये ना खाइए। अब जो अगला मील है हमारा ब्रेकफास्ट का, वो आप मान के चलिए जितने बजे भी करते हैं आप करिए। और वैसे ये जो meal plan बनाया मैंने शाम के वर्कआउट के हिसाब से बनाया, तो उसी हिसाब से हमारा प्री वर्कआउट और पोस्ट वर्कआउट मील भी होगा। तो ब्रेकफास्ट में आप खाएंगे दलिया, आप दलिया के ओट्स भी खा सकते हैं। तो दलिया मैं ले रहा हूँ इसमें 60 ग्राम, और इसमें जो दूध होगा 400 मिलीलीटर दूध है, और जो घी है 10 ग्राम घी डाला है और थोड़े से हमने ऊपर से डेट्स डाले। अब एक चीज मैं आपको बता दूं, इंडिया हमारी जो कंट्री है, हमारे कंट्री में बहुत सारी गाय भैंस रहती हैं जो कि बहुत ही क्यूट होती हैं और ये हर जगह अवेलेबल। अगर आपको लोकली अच्छी डेयरी मिलती है थोड़े ज़्यादा पैसे खर्च करके तो प्लीज़ लीजिए, क्योंकि अच्छी डेयरी के बहुत फायदे हैं, गंदी डेयरी के बहुत सारे नुकसान। सिंपल सा था ये आपका ब्रेकफास्ट, कोई मुश्किल नहीं था। नेक्स्ट मील के ऊपर भागते हैं। तो दूसरा पार्ट जो है वो है लंच। लेकिन लंच को करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, चलो ये अगले वीडियो में बताएंगे क्योंकि बहुत डिटेल हो जाएगा। हम लंच की बात करें। अब लंच में क्या है, सिंपल देखिए, दाल चावल है, लेकिन अगेन मैं आपको, ये मुझे वीडियो की स्टार्टिंग में बता देना चाहिए था, अभी बता देता हूँ। जो मैं अपने हर क्लाइंट से एक चीज़ परचेज करवाता हूँ वो होता है एक फूड वेइंग स्केल, क्योंकि मैटर क्या करता है, एक तो फूड जो है वो मैटर करता है, लेकिन फूड की क्वांटिटी भी तो मैटर करती है, कितना खाना है। तो इस meal plan में वैसे भी ये डाउनलोड आप कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लिंक डाल दूंगा, जहाँ डाउनलोड कर सकते हो meal plan. तो सारी क्वांटिटीज इसमें होंगी, सारी रॉ होंगी, मतलब पकी हुई नहीं होंगी। तो जैसे मैं राइस मेंशन कर रहा हूँ सेवेंटी फाइव ग्राम, मतलब रॉ है। अब दो तीन बारी बनाना शुरू करोगे फिर आपको आइडिया लग जाएगा, अच्छा इतना ये इतना। तो क्या मील है हमारा जो लंच है, लंच में आपका राइस है जो कि सेवेंटी फाइव ग्राम्स है, उसके बाद दही है टू फिफ्टी ग्राम्स है, आ, उसके बाद दाल है, आलू है, पनीर है, पनीर सौ ग्राम है, जो आलू है वो दो सौ ग्राम है। आप पनीर और आलू की सब्जी बना सकते हो, मस्त बनती है, मतलब हाई कैलोरी स्टफ है पूरा पूरा। दाल भी है। अब इसमें देखो ऑलिव ऑयल लिखा है, ऑलिव ऑयल कभी भी कुकिंग के लिए यूज नहीं करोगे। ऑलिव ऑयल क्यों लिखा है? क्योंकि आप साथ में एक सैलड खाएंगे, सैलड के ऊपर ऑलिव ऑयल डालेंगे, एक्स्ट्रा calories भी हो जाती हैं और ऑलिव ऑयल के बहुत सारे फायदे भी होंगे। जब ऑलिव ऑयल की बात करते हैं तो अच्छा एक extra virgin olive oil use कीजिए, रिफाइंड आप ऑलिव ऑयल मत यूज कीजिए। तो ये हो गया आपका लंच का time. This meal should be like make you pretty full. तो सही टाइम का वो करने का, अगर आप सुबह आठ बजे ब्रेकफास्ट करते हैं तो सुबह बारह बजे के आसपास लंच करेंगे, फिर आप चार घंटे और देंगे अपने आप को, फिर आ जाएगा आपका प्री वर्कआउट मील, ताकि आपको प्री वर्कआउट मील तक भूख लग जाए आते आते। तो आप प्री वर्कआउट मील में क्या करेंगे, पीनट बटर सैंडविच खाएंगे। अब देखिए यहाँ मैंने होल व्हीट ब्रेड जरूर लिखी है, लेकिन ब्रेड से कहीं बेटर चीज रोटी होती है, लेकिन I understand कई बार रोटी अरेंज करना पॉसिबल नहीं, इसलिए ब्रेड। तो ब्रेड है, ब्रेड के साथ पीनट बटर है, साथ में थोड़े, थोड़ा सा हनी डाला हुआ है। हनी अगेन थोड़े फ्लेवर के लिए, तो पाँच ग्राम हनी है, टेस्ट भी अच्छा होता है, calories भी ठीक है। थोड़े से इसमें बादाम है, पांच बादाम डाल दिए हैं, थोड़े से आपके किशमिश हैं, अगेन इसमें ये प्री वर्कआउट के लिए बहुत बढ़िया रहता है। और साथ में हमने थोड़ा बनाना भी साथ में डाल दिया है। इसका एक बहुत बढ़िया सैंडविच बनता है अगर आप बनाओगे, एक अच्छा बड़ा सैंडविच जो कि टेस्टी होता है। ये आपको वर्कआउट के डेढ़ घंटे पहले खाना है, डेढ़ घंटे पहले खाओगे ताकि डेढ़ घंटे तक आपका ये पूरा खाना पच जाए और उसके बाद वर्कआउट करने में आप मस्त एकदम से वर्कआउट करेंगे। वर्कआउट करने के बाद आप क्या करोगे, कोई अलग से पोस्ट वर्कआउट डिनर नहीं लोगे, वर्कआउट करने डायरेक्टली आप डिनर लेंगे। डिनर में क्या है, अगेन डिनर में आपकी तीन रोटियां हैं, उसके बाद सौ ग्राम पनीर है, दाल है, सब्जी है, थोड़ा सैलेड है, तो ये आपका डिनर हो जाएगा।
ऐसे basically full day of eating होता है एक बत्तीस सौ calories का। अब मैं आपको एक चीज़ साफ कर देना चाहता हूँ। मैं देखता हूँ जो काफ़ी सारे मेरे क्लाइंट्स आते हैं, उनको जो पहले काफ़ी सारे ट्रेनर्स ने meal प्लान्स दिए होते हैं, उनमें विचित्र चीज़ें लिखी होती हैं, जैसे ब्रोकली ही खानी है, ऑलिव ऑयल में ही पकाना है, जुकीनी ही खानी है। बिल्कुल नहीं। फूड चॉइसेस अगर कोई लोकल और सीजनल के अलावा कुछ थे तो that guy doesn't know what is talking about. हमें वही चीज़ें खानी है जो हमारे आसपास ज़्यादा बनती हैं। ऐसा नहीं कि कोई विलायती चीज़ खानी है वो ज़्यादा बेटर होती है, एब्सोल्युटली नहीं, बिल्कुल नहीं। तो लोकल और सीजनल ये चीज़ आप ध्यान रखें। और आप देखो अगर आप meal plan ये कंसिस्टेंटली फॉलो करोगे ओवर पीरियड ऑफ मंथ तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ गेन जरूर दिखेगा। लेकिन हफ्ते में सिर्फ एक बार फॉलो करोगे, बोलोगे कि बाकी टाइम में फिफ्टी सिक्सटी परसेंट फॉलो किया, तो nothing is going to happen. Guys I hope this meal plan gave you some value और मुझे अपना लैपटॉप, माइक और कैमरे की बलि नहीं देनी पड़ेगी, क्योंकि मैंने कसम खाई थी आपको वैल्यू मिलेगी। तो I see you next time, till then bye bye.